तैमंद पैन कर दोड़ नहीं लगाई जा सकती ऐसा करने से उसके तैमंद के खुल कर छिटकने का जोखिन बना रहता है इसलिए पाक के तैमंद बाज आगे निकलने की बजाए पीछा करना ज़्यादा मुनासिब समझते हैं चार दिन पहले स्री लंका के राष्टपती गोटबायार राजपक से भारत में प्रधार मंतरी बोधिशा मुलाकात में 40 क्रोट डोलर हासिल करके लोटे तो उनके पीछे पीछे पात के विदेश मंतरी सामयवूद कुरेशी भी स्री लंका के लिए भाग लिए शुरुआत में तो यही लगा कि भारत ने स्री लंका को जो 40 क्रोट डोलर दिये हैं कुरेशी की नजर उन पर ही है साइद वेह भी पाकिस्तान के लिए उसमें से कुछ खेरात जटक ले बाद में मामला कुछ और ही निकला दरसल कुरेशी स्री लंका में चीन के एजेंट बनकर पहुचे हैं राजबकसे के राष्ट पति बनने के बाद ये चर्चा जोरो पर थी की वे चीन के समर्थक है इसलिए भारत में इसको लेकर एक नकारात मक महोल तैयार किया गया जबकि चीन और पाकिस्तान बिना ढोल बाजे ही तैमंद और चड़ी उचाल कर बकरी कुदान कर रहे थी मगर मोधी डिपलोमेसी ने ऐसा पासचला की राजबकसे ने अपनी पहली विदेश यात्रा के लिए भारत को ही चुना हालकि पाकिस्तान के फंटर वजीर आजम ने भी उन्हें पाकिस्तान आने का निमंतरन दिया था मगर राजबकसे ने भारत का पर्थव विदेश दोरा करके आलोचको के मुँपर तालेट जड़ दिये साथी चीन और पाकिस्तान के बकरी कुदान और गधया नरते पर भी विराम लगा दिया पाकिस्तान के विदेश मंतरी एक प्रकार से चीन के दल्ले बनकर सिरिलंका पहुँचे है चीन का मकसद कोलंबो पोट के निर्मान में जुटे भारत और जापान को सिरिलंका से दूर करना है मगर राजपक से की भारत यात्र के बाद अब ये आसान नहीं लगता क्योंकि सिरिलंका में सामेमूद कुरेशी की अगवानी के लिए कोई नेता तक नहीं आया बलकि एरपोर्ट पर मोजूद अधिकारियों ने उनका बोर्य अबिस्तर एक कोने में पहुचा दिया वैसे भी सिरिलंका और पाकिस्तान की मुलाकात का कोई मोल नहीं है पाकिस्तान तो खुद कंगला हुए कटोरा उठाय घूम रहा है जबकि सिरिलंका को मदद किंदर करार है इस भिकारी मुल्क को जैदा भाव देकर सिरिलंका अपनी साख पर बट्टा सायधी लगाना चाही राजबक्से की भारत दोरे की घुशना के बाद से ही चीन और पाकिस्तान में बेचैनी शुरू हो गई थी इससे पहले कुरेशी ने अपरेल 2019 में सिरिलंका यात्रा का कार्यकरंग बनाया था किन्तु यहां सिल्शिलेवार हुए विस फुटो में पाकिस्तान का नाम आने के बाद ततकालिन सरकार ने पाकिस्तान के दोरे को हरी जंडिन नहीं दी थी गोर तलब है कि इस घटना में पाकिस्तान के जमूरों की तरप से इस थान्य संक्ठनों को मदद दी गई थी सिरिलंका सरकार में इसको लेकर काफिर रोस था कहने वाले तो यही कहते है कि इमरान खान ने तैमद और टोपी की सपत लेकर राजपक्से को मनाया है जिसमें चीन ने भी सिरिलंका पर कुछ दबाब बनाया उसके बाद ही सामेमूद कुरेशी की इस यात्रा को हरी जंडी मिली है इस वक्त पाकिस्तान भारत की कूट नीतिकर जाल में बुरी तरह उलज़कर कस्म सा रहा है हलत यह है कि चीन को छोड़कर कोई भी परोशी देश उसको एहमियत नहीं दे रहा सिरिलंका की क्रिकेट टीम का पाकिस्तान में जाना भी चीन के दबाब का असर माना गया है चीन की चालबाजी है कि वे पाकिस्तान को सिरिलंका के करीब लाए इसके लिए 8 दिसंबर को पाकिस्तान अपनी टीम को दो टेस्ट मैच खेलने तू सिरिलंका भेज रहा है यानि पाकिस्तान क्रिकेट मैच के बाहने अपनी नईया पार लगाना चाहता है ऐसा ही एक ऐसा पलपरियास उसने बंगला देश की महिलक क्रिकेट टीम को पाकिस्तान बुला कर किया था पर इससे पाकिस्तान की आतकवाद प्रस्तनीतिया खतब हो जाएगी ऐसा बिलकुल भी नहीं लगता है खास तोर से पाकिस्तानी मूलके उसमान खान ने बिर्टेन में जो जंडे गाड़े हैं उससे पाकिस्तान को काफी ख्याती मिली है जिससे पाकिस्तान एक बार फिर सुर्ख्यों में है इसका असर भी स्रीलंका में देखने को मिला जब सामेमूद कुरेशी के दल में गए कुछ लोगों से पूस्ताच की गई स्रीलंका ये अधिकारियों को संदेथा की उनके साथ ISI के कुछ अधिकारी भी आए हैं जिसके बाद बारी किसे छान भी इन की गई चोकाने वाली बात यह है कि पाक के विदेश मंतरी को अपनी स्रीलंका यात्रा का मकसद इन नहीं पता है क्योंकि इस यात्रा में ना कोई समझोते का मसोदा है और ना किसी विशेश मुद्दे पर वारता का कार्यकरम तै है स्रीलंका का विपक्स सरकार से यही सवाल पूछ रहा है कि पाकिस्तान के विदेश मंतरी का यह दोरा किसलिए है यानि इस प्रष्ट है कि अब सामयमूद कुरेशी स्रीलंका जाए या चीन के वांकिसान भारत के PM नरेंदर मोधी ने सिरिलंका को भारत का खास दोस्त बनाने की जो नीती तयार कर दी है उसको अब यह दोनों मात नहीं दे सकते कुरेशिया चीन का दवाम में कोलंब पोर्ट पर भारत और जापान का प्रभुतव कम नहीं हो सकता इसके लिए चीन और उसका जमूरा बेसक कितने भी हाथ पाव मारने की कोशिस भले ही कर ले आसा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपसे सिगर बेठ होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जै जवान जै किसान जै हिंद वंदे बातरम